हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके इस अपने प्लेटफॉर्म पर जिसका नाम है कोर यूपीएससी। ठीक है, ये बहुत ही ओपन प्लेटफॉर्म है आप सभी के लिए। आप अपनी बात रख सकते हैं, अपनी राय दे सकते हैं। हमारा एक सजेशन रहता है हमेशा यूपीएससी के एस्पिरेंट्स के लिए कि वो जब भी यूपीएससी की तैयारी करें तो उनका जो दिमाग है वो बहुत ही ओपन रहना चाहिए। उनकी अपनी जो समझ है उसको विकसित करने पर उनको पूरा ध्यान लगाना चाहिए। यूपीएससी एक्चुअली यही है, ठीक। अगर आप अपनी समझ को विकसित करने पर ध्यान नहीं लगाते हैं तो आप, माफ़ कीजिएगा, आप आईएएस नहीं बन पाएंगे या आप इसका एक भी चैनल पार नहीं कर पाएंगे, ठीक। यानी कि एक प्रीलिम्स भी नहीं पास कर पाएंगे, क्योंकि ये एग्ज़ाम पूरे तरीके से सोच का एग्ज़ाम है, पूरे तरीके से थिंकिंग का एग्ज़ाम है। और ये हमें अप्रोच देता है कि हम कैसे अपनी चीज़ों को बेहतर कर सकें, अपनी चीज़ों को इनलार्ज कर सकें। क्योंकि जब हम फील्ड पर काम करने जाएंगे तो ये बहुत इम्पॉर्टेंट हो जाता है कि वहाँ पर हमारी जो सोच है वो बहुआयामी प्रकृति की हो, तब जाकर हम चीज़ें कर पाते हैं और हम कूल रहें। एग्ज़ाम्पल के लिए अभी लखनऊ में बहुत बारिश हुई, बहुत जगह पर जल भराव हुआ। जाहिर सी बात है सैकड़ों फ़ोन डीएम के पास गए होंगे। अगर वो उनसे परेशान होने लग जाए या वो अपनी सोच को इस तरह से ना रखे कि हाँ ये परेशानी आने वाली, इसके पहले ये ये औपचारिक तौर पर ये व्यवस्थाएं हो जानी चाहिए, तो क्या आप सभी को लगता है कि चीज़ें हो पाएंगी? मैं समझता हूँ कि नहीं हो पाएंगी, इनफैक्ट हो ही नहीं पाएंगी। तो ये बहुत अहम होता है कि हम पहले से उन पूर्व योजनाओं के लिए अपने दिमाग को विकसित कर लें। ये तैयारी इसी विकसित दिमाग करने का एक जो है एक प्रक्रिया है। अगर हम ऐसा कर पाते हैं तो आप यकीन मानिए निश्चित तौर पर अगर आपकी किस्मत ख़राब नहीं होती है तो आप ज़रूर सेलेक्ट होंगे। कई बार कई ऐसे कारण होते हैं जिनकी वजह से कई बार लोगों का सिलेक्शन नहीं होता है, लेकिन इस प्रतिभा और सीमित सीटों में कुछ तो किस्मत का रोल होता है। खैर, उन चीज़ों पर ना जाते हुए मेरा आप सभी से आग्रह है, निवेदन है कि जब भी आप पढ़ें तो अपने पढ़ाई के पढ़ाई को 360 डिग्री के फॉर्मेट में लेकर जाएं। जैसे एग्जाम्पल के लिए, जैसे मान लो आप अर्बनाइजेशन पढ़ रहे हैं, तो जैसे आपके कोर्स की मैं बात करता हूँ, आपके कोर्स में अर्बनाइजेशन है वो बहुत जगह मेंशन है, ठीक। जैसे आप पेपर वन पढ़ रहे हैं तो पेपर वन में भारतीय समाज की मुख्य विशेषताओं में भी उसका रोल हो सकता है, उसका रोल हो सकता है भारत की विविधता में भी हो सकता है, महिला की भूमिका और महिला संगठनों में भी उसका प्रयोग हो सकता है।
उसका प्रयोग उपनिवेशवाद और गैर उपनिवेशवाद में भी हो सकता है, ठीक, उसका प्रयोग औद्योगिक क्रांति में भी हो सकता है, वैज्ञानिक क्रांति में भी हो सकता है, ठीक, और शहरीकरण की और उसकी चुनौतियाँ इटसेल्फ तो उसके लिए है ही है। साथ ही जब हम अपने पेपर में भूमंडलीकरण के बारे में पढ़ते हैं, यानी कि effects of globalisation in society या इंडियन सोसाइटी की बात करते हैं, तो वहाँ तो निश्चित तौर पर परिलक्षित होता है। चाहे हम सोशल एम्पावरमेंट की बात करें, वहाँ पर भी इसका प्रभाव जो है दिखाई ज़रूर देता है, ठीक। या फिर हम बात करें भारतीय संवैधानिक योजना और अन्य देशों की तुलना पर, तो वहाँ भी दिखाई देता है। जैसे अन्य देशों की जब हम तुलना करते हैं तो हम देखते हैं कि डेनमार्क का क्या मॉडल है, जर्मनी का क्या मॉडल है, फ्रांस का क्या मॉडल है, अमेरिका का क्या मॉडल है, जापान का क्या मॉडल है। तो इससे हम बहुत कुछ सीखते हैं, ठीक है ना, और उसी अप्लाइड माइंड को हम यूज करते हैं। इसका प्रयोग हम शिक्षा, स्वास्थ्य और रोजगार संबंधी और बेरोजगारी संबंधी मामलों में भी कर सकते हैं। क्योंकि जैसा कि आपको पता होना चाहिए कि हमारे जो शहर हैं वो तीन प्रतिशत भूमि पर हैं और तिरसठ प्रतिशत जी डी पी में योगदान करते हैं। बाकी बची भूमि पर कृषि कार्य होता है और जंगल हैं, नदियां हैं, और वो हमारी जीडीपी में मात्र सत्रह दशमलव आठ प्रतिशत का योगदान करता है। तो यानी शहरों में ऐसी कुछ खास बातें हैं, लेकिन उनके साथ कुछ चुनौतियां भी हैं, जैसे गवर्नेंस की चुनौती, जैसे कि वाटर की प्रॉब्लम, जैसे कि अल्कोहल की प्रॉब्लम, जैसे सेक्सुअलिटी की प्रॉब्लम, जैसे एडल्ट्री की प्रॉब्लम, जैसे फंडामेंटल फैसिलिटीज़ की प्रॉब्लम, जैसे स्लम्स की प्रॉब्लम, ऐसी तमाम जो चीज़ें हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव प्रॉब्लम्स, वो हमें देखने को मिल जाती हैं, ठीक। तो यह है। फिर जैसे लोकतंत्र में सिविल सेवकों की भूमिका, तो लोकतंत्र में जो है, लोकतंत्र तो पूरी एक बहुत बड़ी व्यवस्था का नाम है जिसमें हमारा पूरा समाज आ जाता है, चाहे वो ग्रामीण समाज हो या वो शहरी समाज हो। तो अगर हम शहरी समाज की बात करते हैं तो जाहिर सी बात है वो भी हमारे लोकतंत्र के दायरे में है। तो क्या वहाँ सिविल सर्वेंट या लोक सेवकों की ये जिम्मेदारी नहीं बनती है कि जैसे जलभराव हो जाता है, अधिक पॉल्यूशन होता है, अधिक चैलेंजेस होते हैं, तो उनको कैसे कर्व करें, उनके साथ कैसे हम डील करें। तो हमारी सोच को इस लेवल पर लेके जाना है। अब जैसे अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएं प्रयोग है आपके कोर्स में, तो जैसे यूएनडीपी हो गया, ठीक, आईएमएफ हो गया, ऐसी संस्थाओं संस्थाएं भी अपनी जो है रिपोर्ट इन सब विषयों पर निकालती हैं। इनफैक्ट आपदा और आपदा प्रबंधन का मामला हो गया, ठीक, पर्यावरण और विकास का मामला हो गया, विकास बनाम उग्रवाद का मामला हो गया, उन जग, सब जगहों पर भी ये चैलेंजेस हम सॉर्ट आउट करते हैं। ठीक, इन चैलेंजेस को भी हम उनमें देखते हैं। फिर अगर हम पेपर फोर के अपने बात करें, पेपर फोर में, हमारे पेपर फोर में बहुत ही क्लियर कहा गया है कि सार्वजनिक जीवन से जुड़े नीति शास्त्र को हम इसमें शामिल करेंगे। तो एक नौकरशाह हो, चाहे एक ब्यूरोक्रेट हो इनफैक्ट, या एक राजनेता हो, क्या उनकी ज़िम्मेदारी होती है, क्या उनकी क्या उनकी ज़िम्मेदारी नहीं होती है कि वो इस तरीके की जो चुनौतियाँ हैं उनका निदान सुनिश्चित करें। ठीक, क्या उनमें वो उस तरीके की अभिवृत्ति या एटीट्यूड है जिनसे उस प्रकार की समस्याओं का वो निराकरण करने में सफल हो पाएँगे। तो इन सब चीज़ों को हम अपने कोर्स में देखते हैं। बहुत बार ऐसी केस स्टडीज़ आ चुकी हैं जो जो शहरी चुनौतियों से लेकर है, तो उनको भी हम सॉल्व करते हैं, मल्टीपल डायमेंशन में सॉल्व करते हैं। इनफैक्ट मैं बताना चाहूँगा, कई बार एसेज में इस तरीके की बातें आती हैं। ठीक, एस्से में, निबंध में इस तरीके की चीज़ें आती हैं, तो वहाँ हम अपने आप को इस तरीके से अगर तैयार नहीं करते हैं तो दिक्कत बनी रहती है। मेरा आप सभी को, अपने प्रिय दोस्तों को यही सजेशन है, प्रिय व्यूअर्स को और प्रिपरेशन करने वाले सभी छात्र छात्राओं को यही सजेशन है, जब भी हम किसी चीज़ को पढ़ें तो 360 डिग्री के फार्मूले में पढ़ें, उसे एक तरीके का जो है कंप्रहेंसिव मॉडल के जो है फॉर्मेट में पढ़ें, तो आप यकीन मानिए आप बेहतर परिणाम, बेहतर चीज़ें सुनिश्चित कर पाएँगे और एक अच्छा रिजल्ट लेकर आ पाएँगे। ठीक, अदरवाइज आप सभी को पता है कि हिंदी मीडियम का रिजल्ट बहुत पुअर है, वो इसी वजह से क्योंकि टीचर पढ़ाने में अब नाकाफ़ी हो रहे हैं। उनको बहुत ही चुने टीचर हैं, गिने चुने टीचर हैं जो अपनी बात को रख पा रहे हैं, अपनी चीज़ों को कर पा रहे हैं। और कोचिंग्स का ये आलम है कि उन्हें सस्ता टीचर चाहिए, उन्हें अच्छा टीचर नहीं चाहिए। जब उन्हें अच्छा टीचर नहीं चाहिए तो फिर वो अच्छा रिजल्ट नहीं आएगा। और अच्छा टीचर में थोड़ा सा चीज़ें होती हैं जिनको उन्हें डील करना पड़ेगा। एक बिजनेस से बढ़कर हमें इसे एक प्योर शुद्धता के स्वरूप में भी लेकर बनाए रखना पड़ेगा, तब जाकर हम सिविल सर्विसेज जैसी गंभीर जिम्मेदाराना प्रतियोगिताओं में अपने रिजल्ट को बेहतर कर पाएँगे, स्वयं के साथ पढ़कर, अपने मेंटोर के साथ पढ़कर, अपने गाइड के साथ पढ़कर। अब मैं अपने इंटरव्यू देने के अनुभव, ठीक, अपने मुख्य परीक्षा के देने के अनुभव, अपने प्रीलिम्स क्वालिफाई के अनुभव।
और टीचिंग के अनुभव से ये बातें समझ पाया हूँ, लगातार उन पर मैं सोचता हूँ, काम करता हूँ, तब ये बात मैं आप सभी से कह पा रहा हूँ। कई ऐसे बड़े संस्थान हैं जो इस तरीके की चीज़ें बेवजह ऐसे टीचरों को रखे हुए हैं और वो बड़ी इमोशनल बातें करते हैं। मैं देखता हूँ कि टीचर इमोशनल बातें करते हैं, ठीक, और बच्चे आ जाते हैं, उनके ग्रिप में आकर उनसे साल साल पढ़ते रहते हैं और रिजल्ट जब वो फेल होते हैं तब उनको समझ में आता है कि अरे उसने तो मेरे साथ धोखा किया। लेकिन होता क्या है कि तब तक तो चिड़िया चुग गई खेत, वो आपका पैसा ले जा चुके हैं। आप दोबारा जाओगे तो आप में वो कमियाँ चार बता देंगे, लेकिन आपकी बात सुनने वाला फिर कोई नहीं होगा, फिर आपको चार लोग सुनाएंगे। इसलिए बी अवेयर रहें, अपनी तैयारी को सुरक्षित हाथों में रखें, ऐसे लोगों के हाथ में रखें जो कम से कम फीस लेते हों, अच्छे से अच्छा आउटपुट देने की उनमें कैपेसिटी हो, अच्छे से आपको नर्चर कर पाएँ, अच्छे से आपकी ब्रेन स्टॉर्मिंग कर पाएँ। ऐसे टीचर को आपको पकड़ना है जो आपकी मदद कर पाए, आपको नई सोच, नया स्वरूप, नया ढांचा दे पाए। इसी के साथ मैं ये वीडियो समाप्त करता हूँ। Thank you very much. मिलते हैं कल एक टॉपिक के साथ, जिस पूरे टॉपिक पर मैं वर्बली डिस्कस करूँगा और आप देखिएगा कि किसी भी पीपीटी से, किसी भी जो है ऑडियो लेक्चर से वो कम नहीं होगा, वो बहुत ज़बरदस्त होगा। आप ये भी कर सकते हैं कि आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं और लगातार उसका नोट बना सकते हैं, उसके साथ आप पढ़ सकते हैं। बहुत ज़बरदस्त तैयारी मैं आप सभी को करवाने वाला हूँ। Thank you very much. इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और कोर यूपीएससी को ज़्यादा से ज़्यादा प्यार दीजिए, लाइक कीजिए। ये मेरी आपसे विनम्र निवेदन है। Thank you very much.